हाय गाइस, आज हम बात करेंगे ऐसी चार एक्टिविटीज़ के बारे में जिनको करने से आपके प्लांट्स को भीषण गर्मी में भी हेल्दी रहने में हेल्प मिलेगी। और इस लिस्ट में सबसे पहले है पौधों की फ्रीक्वेंट गुड़ाई या Tilling. मिट्टी की गुड़ाई करने से ऑक्सीजन का फ्लो बेटर होता है सॉइल के अंदर, जिससे सॉइल में प्रेजेंट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अच्छे से ग्रो करते हैं, जिससे मिट्टी में प्रेजेंट Organic matter अच्छे से प्लांट्स को मिल पाता है और प्लांट्स की हेल्दी ग्रोथ होती है। इसके अलावा Tilling के साथ काफ़ी सारे वीड्स या अनवांटेड प्लांट्स जो पॉट्स में ग्रो कर जाते हैं वो भी निकल जाने में हेल्प होती है। गाइस, चाहे हमने अच्छी क्वालिटी की सॉइल बनाई हो तभी भी फ्रीक्वेंट वाटरिंग की वजह से टॉप लेयर कॉम्पैक्ट हो जाती है, जिससे ऑक्सीजन का फ्लो हैम्पर होता है। तो Tilling से पौधों की overall growth, fruit production, soil quality सब इम्प्रूव होते हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी जो हमें करनी चाहिए वो है सॉइल में कार्बन कंटेंट को बढ़ाना। ये वेल डिकम्पोज्ड पत्तियों की खाद है जिसका मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है कार्बन। इसमें एसेंशियल न्यूट्रिएंट जैसे नाइट्रोजन, पोटेशियम या फॉस्फोरस ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होता है। This is basically a soil conditioner जिसका पर्पस न्यूट्रिएंट्स वैल्यू प्रोवाइड करना नहीं होता है, बल्कि सॉइल की physicochemical क्वालिटीज़ को इम्प्रूव करना होता है। तो अगर सॉइल में कार्बन कंटेंट ज़्यादा होगा या Organic content ज़्यादा होगा तो उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा रहेगी, जिससे हमारी सॉइल में नमी ज़्यादा देर तक होल्ड रहेगी और हमें फ्रीक्वेंट वाटरिंग के लिए चिंता करने की आवश्यकता तो रहेगी, लेकिन कंपैरेटिवली कम। गाइस, यहाँ पे मैंने Leafmould को ऑलमोस्ट दो मुट्ठी हर पॉट में ऐड किया है टॉप सॉइल में और इसको ऊपर वाली मिट्टी के साथ मिक्स कर दिया है। गाइस, यदि आपको Leafmould इजीली अवेलेबल है तो आप अपने सारे हाउस प्लांट्स, Terrace garden में प्रेजेंट आपकी वेजिटेबल या house plants, indoor plants, ornamental plants, आप सब, सभी प्लांट्स को दे सकते हैं। ये किसी को भी नुकसान नहीं करेगा, रादर हेल्प करेगा आपके प्लांट्स को स्कॉर्चिंग सन में फाइट करने के लिए। हमारी थर्ड इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है प्लांट्स की Mulching. गाइस, Mulching के प्रोसेस में हम सॉइल की सरफेस को किसी Organic मटेरियल से ढक देते हैं, जैसे कि स्ट्रॉ या भूसा, सूखी पत्तियाँ या कार्डबोर्ड के पीसेस, इनसे ढक देते हैं ताकि वाटर evaporation की रेट कम हो जाए और हमारी मिट्टी देर से सूखे, और इससे प्लांट की सॉइल कूल रहेगी और प्लांट्स को समर से फाइट करने में हेल्प रहेगी। यहाँ पे मैंने सूखे भूसे की हेल्प से अपने सारे प्लांट्स की सॉइल सरफेस को कवर कर दिया है and it has really help me save on the watering frequency. पहले जहाँ मुझे हर रोज़ या इवन दो बार भी प्लांट्स को वाटर करना पड़ रहा था, अब वो फ्रीक्वेंसी घट के तीन दिन में दो बार की रह गई है। और लास्ट एक्टिविटी जिसके बारे में मैं बात करने जा रही हूँ वो है showering of the plants. Guys, किसी होज की हेल्प से हम पौधों की पत्तियों को अच्छे से शार कर दें, इससे प्लांट्स को कूल रहने में हेल्प मिलेगी और थोड़ी देर के लिए ही सही ह्यूमिडिटी उस एरिया की थोड़ी सी बढ़ जाएगी, जिससे प्लांट्स को एडिशनल हेल्प मिलेगी। Okay, that's all for the video guys. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ कमेंट, लाइक, शेयर ज़रूर करें और अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please hit that subscribe button. Thank you so much.